Thalposh बनाने के लिए हमने दो कलर का ऊन लिया है, ऑरेंज कलर और white color. ऊन हमारा ये 2ply है। आप ये वाली डिज़ाइन किसी भी ऊन से बना सकते हो फ्रेंड्स। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, Thalposh बनाने के लिए सबसे पहले हम white color का ऊन लेंगे और इस तरीके से हम उंगलियों में लपेट के इस तरीके से एक मैजिक नॉट बना लेंगे। इस तरीके से पीछे से धागे को एक खींच लेंगे, फिर इस रिंग को ऐसे पकड़ लेंगे और इसी में हम बुन लेंगे। तो पहले एक चैन बनाएंगे। देखिए इस तरीके से हमने इसके पकड़ लिया, यहाँ ये रिंग बन गई है। अब यहाँ पे हम तीन चैन बुनेंगे, एक चैन बना लिया और दो बनाएंगे इसमें, एक दो, तो टोटल तीन चैन हो गया। ये हम पहला डबल क्रोशिया मानेंगे इसे। अब इसमें टोटल ग्यारह डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, फिर इसी रिंग के अंदर से इस तरीके से धागे को निकाल के दो को एक, फिर दो को एक कर लेंगे तो ये हमारा डबल क्रोशिया इस तरीके से बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, फिर दो फंदों को उतारा, फिर दो फंदों को बंद कर लिया, तो इस तरीके से ये हमारा डबल क्रोशिया बन जाता है। तो इसी तरीके से टोटल हम इसमें बारह डबल क्रोशिया बना लेंगे। जो हमने चैन बुना था इसे भी काउंट करेंगे तो टोटल बारह डबल क्रोशिया हमारा इसमें कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस रिंग के अंदर हमने ये बारह डबल क्रोशिया बना ली। तो टोटल बारह डबल क्रोशिया बनाने के बाद इस रिंग को हमें बंद कर लेनी है और ये हमारा एक छोटा सा सर्कल बन जाएगा। देखिए बीच का इस तरीके से इस धागे को पकड़ के खींच लेंगे तो यहाँ पे एक हमारा सर्कल बन गया। अब क्या करेंगे, ये जो हमने तीन चैन लिया हुआ था तो तीसरे चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे यहाँ पे। देखिए इस तरीके से, तो ये हमारा बन गया फर्स्ट राउंड। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे हम इस तरीके से तीन चैन लेंगे और ये बारह डबल क्रोशिया जो हमने बनाया है तो पूरे बारह डबल क्रोशिया के ये जो फंदे दिख रहे हैं ये वाले, ये चैन्स, ये सारे चैन्स के ऊपर हमें दो दो डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो एक यहीं पे बनाएंगे जहाँ हमने ये चैन बनाया हुआ है। तो इस राउंड में हमारा सेकेंड राउंड में टोटल चौबीस डबल क्रोशिया बनेगा। अब अगले वाले चैन के ऊपर बनाएंगे। ये जो देखिए ये चैन दिख रहा है, इसी चैन के ऊपर इस तरीके से उठा के दो दो डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है। एक फंदे के अंदर दो बनाया, फिर अगले वाले फंदे के अंदर बनाएंगे एक और ये दो, इसी फंदे के अंदर।
इसी तरीके से ये देखिए, इस तरीके से हम दो दो डबल क्रोशिया हर फंदे में बनाते जाएंगे। तो टोटल चौबीस डबल क्रोशिया इस राउंड में हमारा होगा, यानी कि ट्वेंटी फोर डबल क्रोशिया। तो चलिए कंप्लीट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये हमने सेकेंड राउंड कंप्लीट कर लिया। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे ये जो तीन चैन लिया हुआ है, तो देखिए एक दो तीन, तीसरे चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे और ये रो हमारी कंप्लीट हो जाएगी। और यहाँ से हम वाइट वाले धागे को कट कर लेंगे और यहाँ से हम ऑरेंज कलर वाले धागे को लगाएंगे। आप चाहें तो फ्रेंड्स एक कलर में भी ये Thalposh बना सकते हैं, हम इसे दो कलर में बना रहे हैं। तो चलिए इस धागे को कट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस धागे को हमने कट कर लिया और यहाँ अच्छे से हमने गांठ लगा लिया। और ये जो एक्स्ट्रा धागा दिख रहा है इसको भी हम अंदर की तरफ खींच के अच्छे से इसमें फंसा लेंगे ताकि ये खुले नहीं। अब हम यहाँ पे ये ऑरेंज कलर वाला ऊन जोड़ेंगे। तो यहाँ पे हम कहीं भी जोड़ लेंगे इसे। तो यहाँ पे हम जोड़ेंगे इस तरीके से एक फंदे में। तो हम इस तरीके से ऑरेंज कलर वाले ऊन को एक फंदे में जोड़ लेंगे। ये हमने जोड़ लिया और जोड़ने के बाद क्या करना है, यहाँ पे हम तीन चैन बनाएंगे। एक दो तीन, तीन चैन बनाया हमने। तीन चैन बनाने के बाद इसी फंदे में जहाँ हमने ये ऑरेंज कलर का ऊन जोड़ा है, इसी फंदे में हम दो डबल क्रोशिया बना लेंगे और इन धागों को इसी के साथ, इन धागों को इसी के साथ बुन लेंगे ताकि ये खुले नहीं। देखिए एक डबल क्रोशिया बनाया हमने, एक और डबल क्रोशिया यहीं पे बना लेना है हमें। तो ये देखिए यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हो गया। तो फ्रेंड्स हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक चैन लेंगे और इधर से एक चैन हम नीचे से स्किप करेंगे। ये देखिए इसके बगल वाला हम स्किप कर रहे हैं, इसके आगे वाले में बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया स्किप करनी है, अगले डबल क्रोशिया के ऊपर बना लेनी है। तो हमें इस तरीके से एक एक छोड़ के बनाते जाना है। एक चैन लिया हमने और फिर यहाँ पे एक ही फंदे के अंदर तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। दूसरा हो गया और ये तीसरा, तीन हो गया हमारा। अब क्या करना है, फिर एक चैन लेंगे और फिर यहाँ पे एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक चैन लेते हुए हमें ये तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते जाना है। तो ये हम ट्वेल्व टाइम्स बनाएंगे, यानी कि बारह टाइम्स बनाएंगे हम इस तरीके से। फिर यहाँ पे एक चैन लेना है हमें, फिर एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन चैन, अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे।
फिर एक चैन लेंगे। तो इसी तरीके से ये वाला रो हम कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने थर्ड राउंड कंप्लीट कर लिया, ये हमने तीसरा राउंड अपना कंप्लीट कर लिया और इसमें हमने ये तीन तीन डबल क्रोशिया हर एक एक डबल क्रोशिया स्किप करते हुए हमने ये बनाया हुआ है और यहाँ पे हमने बीच में एक एक चैन लेते गए हैं हम और इस तरीके से टोटल बारह बार हमने ये बनाया है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। अब ये हो गया हमारा। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक चैन लेंगे, तीसरे चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे इस तरीके से। तो ये हमने स्लिप स्टिच लगा लिया और स्लिप स्टिच लगाने के बाद क्या करना है हमें, यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन हो गया। तीन चैन बनाने के बाद क्या करेंगे, यहीं पे ये जो फंदा दिख रहा है यहाँ से क्रोशिया पास करके एक डबल क्रोशिया बना लेंगे और फिर इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये जो पहला डबल क्रोशिया है ना, ये वाला, इस चैन के ऊपर यहाँ पे एक बनाएंगे तो ये तीन हो गया डबल क्रोशिया। फिर एक इस फंदे में बनाएंगे, ये जो अब एक इस डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया हमें छोड़नी है इस साइड से। तो देखिए यहाँ पे हमने चार डबल क्रोशिया बनाया, ये जो हमने चैन लिया वो पहला और ये दूसरा, तीसरा और ये चौथा, और हमें ये एक, एक चैन हमें छोड़नी है। फिर यहाँ पे हम एक चैन लेंगे और एक चैन लेने के बाद यहाँ से फिर शुरू करेंगे। तो यहाँ पे इस फंदे में हम दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक और ये दो, दो बना लिया हमने। दो डबल क्रोशिया बनाने के बाद क्या करना है, ये पहले डबल क्रोशिया के ऊपर दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो एक यहाँ बनाया हमने और एक यहाँ बनाया हमने, तो टोटल चार डबल क्रोशिया हो गया। देखिए, और हमें एक ये वाला ऐसे छोड़ना है इधर से। तो हम क्या करेंगे, ये हमारा हर राउंड में देखिए हमने तीन से शुरू किया, अब चार हुआ, इसी तरीके से हम बढ़ाते जाएंगे एक एक डबल क्रोशिया और इसी तरीके से हम ये बनाएंगे। एक चैन लिए हम, एक चैन लेना है, फिर फंदों में ये जो चैन ले रहे हैं इस चैन के ऊपर हमें दो डबल क्रोशिया बनानी है और इधर से हमें एक एक चैन स्किप करना है, बाकी बचे चैन के ऊपर हमें बुन लेना है। तो ये हमने यहाँ पे एक बनाया, फिर एक यहाँ पे बनाया, देखिए इस तरीके से। फिर यहाँ पे एक चैन लेंगे, एक चैन लेने के बाद फिर इस फंदे के अंदर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक ये दो।
और फिर यहाँ पे इस डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इस डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से, और एक हमारा ये छूटते जाएगा। तो इसी तरीके से ये रो हम कंप्लीट करेंगे। ऑरेंज कलर का हमारा दूसरा राउंड कंप्लीट हो गया। हम इस राउंड में ये देखिए तीन डबल क्रोशिया के ऊपर ये चार डबल क्रोशिया बढ़ा बनाए हैं। एक तरफ से हमारा ये डबल क्रोशिया एक एक कम होता जाएगा और एक तरफ से हमारा एक एक बढ़ता जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ये बढ़ते जाएगा हमारा एक तरफ से और एक तरफ से कम होता जाएगा। तो यहाँ पे हम इसे जिस तरीके से हम स्लिप स्टिच लगा रहे थे उस तरीके से ये तीसरे चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे। स्लिप स्टिच लगाने के बाद यहाँ पे हमें तीन चैन लेना है और अब अगला राउंड शुरू करना है ऑरेंज कलर से तीसरा राउंड। अब यहाँ पे इसी फंदे के अंदर एक डबल क्रोशिया बना लेंगे तो ये हमारा इसमें एक डबल क्रोशिया ये बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लिया हमने और एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद ये देखिए एक जो चैन लिया था ये पहला और ये दूसरा, दो डबल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ हमारे पास चार डबल क्रोशिया है तो चार डबल क्रोशिया में से हम एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, तीन डबल क्रोशिया के ऊपर हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इस रो में हमारा टोटल पाँच डबल क्रोशिया बनेगा। चार डबल क्रोशिया के ऊपर हम पाँच डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक यहाँ बनाया, एक दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे और फिर एक ये तीसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये पांच डबल क्रोशिया हो गया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशिया हो गया। अब एक चैन लेंगे और एक चैन लेने के बाद यहाँ पे फिर ये चार डबल क्रोशिया के ऊपर हमें पांच डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो इसी तरीके से सेम भी यही डिजाइन रहेगा हमारा। दो डबल क्रोशिया ये चैन के ऊपर बना लेनी है और यहाँ पे हम ये अगर चार डबल क्रोशिया है तो इसमें से एक इधर से स्किप करेंगे, बाकी बचे डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये पहले वाले के ऊपर एक बना लिया, फिर ये दूसरे वाले के ऊपर एक बना लिया और यहाँ पे ये तीसरे वाले के ऊपर एक बना लिया। तो टोटल पांच डबल क्रोशिया ये बन गया हमारा। इस तरीके से ये इस तरफ से ये बढ़ते जाएगा और इस तरफ से एक एक हम घटाते जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें ये Thalposh बनानी है। ये देखिए, हमने तीन से शुरू किया है तो इस राउंड में तीन बनाया, फिर चार डबल क्रोशिया अगले राउंड में बनाया, उसके अगले राउंड में हमने पांच डबल क्रोशिया बनाया। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसके अगले राउंड में जब बनाएंगे तो छः बनाएंगे, फिर उसके अगले राउंड में बनाएंगे तो सात बनाएंगे। हमारा चैन एक ही रहेगा, हम एक ही चैन लेते जाएंगे और इस तरीके से एक एक डबल क्रोशिया बढ़ाते हुए और एक तरफ से घटाते हुए हम ये जितना बड़ा Thalposh बनाना चाहते हैं उतना बड़ा हम तैयार कर लेंगे। सेम यही Pattern हमें रिपीट करते जाना है और हमें इसी तरीके से बना लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमें जितना बड़ा बनाना है उतना बड़ा हम इसे बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने Thalposh बना के जितना बड़ा हमें Thalposh चाहिए उतना बड़ा ये हमने बना के तैयार कर लिया है। तो देखिए, ये हमने वाइट कलर से दो लाइन बनाया है, एक, दो, और ये और, और ये ऑरेंज कलर से हमने टोटल नौ लाइन बनाया है। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, तो टोटल नौ लाइन बनाया है हमने। अब हम इसी में आगे की डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन आया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे की डिज़ाइन बना लेते हैं। आगे की डिज़ाइन बनाने के लिए हम white color से ये इसमें बहुत सुंदर सा हंस बनाएंगे जो बहुत ही प्यारा दिखेगा। तो चलिए हंस वाला ये Thalposh हम बना के कंप्लीट कर लेते हैं। आगे की डिज़ाइन बनाने के लिए फ्रेंड्स, ये हम white color का ऊन लेंगे और यहाँ पे जोड़ लेंगे। ये जो हमने बनाया हुआ है इसी के ऊपर जोड़ेंगे। तो ये हमने इस तरीके से ऐसे धागे को इस वाले पहले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम जोड़ लेंगे इस तरीके से, और यहाँ हम तीन चैन बना लेंगे। तो ये हमने तीन चैन बना लिया। तीन चैन बनाने के बाद क्या करना है, ये जितने डबल क्रोशिया हैं सारे डबल क्रोशिया के ऊपर हम ग्यारह डबल क्रोशिया के ऊपर हम ग्यारह डबल क्रोशिया बना के तैयार कर लेंगे। देखिए, हमें बढ़ाना बिल्कुल नहीं है, हमें चैन भी नहीं लेना है, हमें डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाते जाना है। देखिए, पांच डबल क्रोशिया हो गया, ये छः डबल क्रोशिया, ये सात, फिर ये आठ, नौ, दस, ये दस हो गया और ये ग्यारह डबल क्रोशिया तो टोटल ग्यारह डबल क्रोशिया हमने इसके ऊपर बना के तैयार कर लिया। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने चैन लिया हुआ है, इस चैन के अंदर हमें दो डबल क्रोशिया बना लेनी है। एक और ये दो दो डबल क्रोशिया बना लिया हमने। चैन के अंदर हमें दो डबल क्रोशिया बनाना है और ये जो ग्यारह डबल क्रोशिया बनाया है हमने तो ग्यारह डबल क्रोशिया के ऊपर हमें ग्यारह डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लेना है। फिर यहाँ से हम शुरू करेंगे और ग्यारह डबल क्रोशिया के ऊपर हम ग्यारह डबल क्रोशिया बना लेंगे। और ये हम ग्यारह डबल क्रोशिया के ऊपर ग्यारह डबल क्रोशिया बना लेंगे। और ये जहाँ जहाँ हमने ये चैन लिया है वहाँ वहाँ हम दो दो डबल क्रोशिया एक साथ बना लेंगे इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाला व्हाइट कलर राउंड हमने बना के कंप्लीट कर लिया। ये देखिए जितने चैन्स थे हमारे पास, सारे चैन्स में हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। और ये जो डबल क्रोशिया है, इस डबल क्रोशिया के ऊपर हमने जितने डबल क्रोशिया थे उतने डबल क्रोशिया बना लिए हैं। इसी तरीके से बनाते हुए ये राउंड हमने कंप्लीट किया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे इसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे तीसरे चैन के ऊपर। ये देखिए एक दो तीन, तीसरे चैन के ऊपर हमें इस तरीके से स्लिप स्टिच लगा लेनी है। ये फंदे उठा के ये हमने स्लिप स्टिच लगा लिया, ये रो हमारा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें तीन चैन लेना है। तीन चैन लेने के बाद अब यहाँ पे हम ये एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया स्किप करेंगे। यहाँ पे ये ये देखिए एक दो और ये तीसरे के ऊपर हम इस तरीके से स्लिप स्टिच लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से तीन डबल क्रोशिया स्किप किया हमने। अब यहाँ पे हम ये सात चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन बनाएंगे। यहाँ से हम पांच डबल क्रोशिया स्किप करेंगे। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच डबल क्रोशिया स्किप किया और छठे डबल क्रोशिया के ऊपर हम इस तरीके से एक इस तरीके से सिंगल क्रोशिया से इसे जोड़ लेंगे। तो इस तरीके से ये हम बनाएंगे। अब यहाँ पे फिर हम एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद ये डबल क्रोशिया हम स्किप करेंगे, एक दो तीन, और तीसरे के ऊपर हम इस तरीके से ये डबल क्रोशिया बना लेंगे।
देखिए इस तरीके से ये तीन डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया हमने स्किप किया और ये तीसरे के ऊपर हमने ये इस तरीके से बना लिया। तो देखिए इस तरीके से ये हमने बनाया। यहाँ पे हमने, यहाँ पे हमने ये देखिए यहाँ से बनाना शुरू किया तो यहाँ पे हमने ये तीन चैन लिया और यहाँ पे ये एक, दो, तीन, चार, चौथे वाले चैन में हमने बुन लिया। और फिर यहाँ से हम काउंट करेंगे तो यहाँ से जब हमने ये सात चैन लिया तो सात चैन का एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठे वाले चैन में हम बुन लेंगे। और फिर यहाँ पे तीन जब चैन लेंगे तो यहाँ से फिर जहाँ से हमने बुना है वहीं से काउंट करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, चौथे वाले चैन में हमें बुन लेना है। तो हमारा नीचे से ये तीन डबल क्रोशिया स्किप किया हमने और बीच वाले में हमने ये पांच डबल क्रोशिया स्किप किया, फिर इधर तीन डबल क्रोशिया। इसी तरीके से ये हम बना लेंगे। अब क्या करेंगे, इसे हम इस तरीके से पलट लेंगे। ये पलट लेना है हमें। ये हंस हम इसी तरीके से बनाएंगे, ये बहुत ही प्यारे बनेंगे। अब ये जो चैन दिख रहा है, ये सात चैन जो हमने बनाया है, इसके अंदर टोटल हमें बारह डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो ये देखिए एक बनाया हमने, फिर ये दूसरा, तीसरा, ये तीन हो गया, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस रिंग के अंदर हमने ये बारह डबल क्रोशिया बना लिया। ये हमने जो चैन लिया है इसको छोड़ के हमने टोटल इसमें बारह डबल क्रोशिया बना लिए हैं। अब क्या करना है हमें, ये जो हमने तीन चैन लिया था तो यहाँ पे ये जो हमने लिया था ना चैन, यहीं पे जहाँ पे हमने स्टार्ट किया था यहीं पे इसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। स्लिप स्टिच लगाने के बाद यहाँ हम टोटल चार चैन बुनेंगे। ये चार चैन हो गया और चार चैन बुनने के बाद हम फिर से इसे पलट लेंगे। और पलटने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे इसी फंदे के ये जो जहाँ हमने ये चैन लिया है तो ये बगल वाला जो नॉट दिख रहा है, ये वाला लूप, यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये हो गया। फिर चार चैन लेंगे हम, एक दो तीन चार, और यहाँ पे इस डबल क्रोशिया के अंदर से इस तरीके से क्रोशिया पास करके इस तरीके से हम डिजाइन बना लेंगे। फिर यहाँ पे यहाँ पे इस तरीके से इस वाले ये जितने लूप दिख रहे हैं सारे लूप में हमें डबल क्रोशिया बना लेना है, बनाते जाना है। और इस तरीके से चार चैन लेंगे और चैन और चार चैन लेके इस तरीके से पीको स्टिच कर लेना है हमें इस तरीके से। फिर यहाँ पे अगले वाले फंदे में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया। सारे चैन्स में हमें <clears throat> ये सारे चैन्स में हमें इसी तरीके से डबल क्रोशिया बना के पीको स्टिच करते जाना है इस तरीके से। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स और ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है और ये बहुत ही जल्द बन जाता है। अगर आपको कहीं भी बनाने में दिक्कत आए तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे इस तरीके से फिर अगले वाले फंदे में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया और इस तरीके से चार चैन लेके और हमें पीको स्टिच करते जाना है। देखिए कुछ इस तरीके से ये डिज़ाइन बनते जाएगा। तो टोटल नौ बार हमें ये बनाना है। एक दो तीन चार, चार चैन लिया हमने, पीको स्टिच कर लिया और इस तरीके से हम बनाते जाएंगे। तो ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः और तीन बार बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये हमने पीको स्टिच करते हुए ये नौ बार हमने पीको स्टिच कर लिया। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, नौ पीको स्टिच करने के बाद क्या करना है हमें, यहाँ पे चार डबल क्रोशिया एक एक चैन लेके बना लेना है। तो ये देखिए एक बनाया हमने, फिर एक चैन लेंगे। अब यहाँ पे हम एक एक चैन लेते हुए चार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारे पास जितने लूप बचे हैं सारे में हम बना लेंगे। ये दूसरा, फिर एक चैन लिया और ये तीसरा, फिर एक चैन लेंगे और ये यहाँ पे ये जो लास्ट वाला हमारा बचा है यहाँ पे ये चौथा। तो चार डबल क्रोशिया हमने एक एक चैन लेके बनाया और इधर हमने ये नौ पीको स्टिच किया। तो ये हमारा इस तरीके से ये हंस का हमारा ये पीठ बनेगा। और ये हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, यहाँ पे हमें इस तरीके से यहाँ स्लिप स्टिच लगा लेना है एक चैन लेके। तो यहाँ पे हम ये देखिए ये जहाँ हमने ये स्लिप स्टिच लगाया हुआ है तो यहाँ से हम ये काउंट करेंगे एक दो तीन, यहीं से काउंट करेंगे तो एक दो तीन, तीसरे चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे।
इस तरीके से। स्टिच लगाने के बाद तीन चैन बुनेंगे, एक, दो, तीन। तीन चैन बुना और तीन चैन बुनने के बाद जहाँ हमने ये स्लिप स्टिच लगाया है वहाँ से काउंट करेंगे एक, दो, तीन और तीसरे चैन के ऊपर यहाँ पे हम इस तरीके से फिर से स्लिप स्टिच लगा लेंगे। ये हो गया। और ये होने के बाद हम इसे पलट लेंगे। पलट लिया हमने और पलटने के बाद यहाँ पे हमें, यहाँ से हमें इस तरीके से ये डबल क्रोशिया बनाना शुरू करना है। तो यहाँ से हम बनाएंगे इस डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये जो फंदा दिख रहा है इस फंदे के अंदर हम दो डबल क्रोशिया एक साथ बनाएंगे। तो यहाँ पे हम टोटल आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए तीन हो गया। अब इसके ऊपर एक बना लेंगे इस डबल क्रोशिया के ऊपर और इस फंदे के अंदर दो बना लेंगे। फिर इस डबल क्रोशिया के ऊपर एक बनाएंगे और इस फंदे के अंदर दो बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे टोटल हमारा आठ डबल क्रोशिया बना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो आठ डबल क्रोशिया बना लिया हमने। आठ डबल क्रोशिया बनाने के बाद क्या करना है, देखिए ये आठ डबल क्रोशिया बुनने के बाद क्या करना है हमें, यहाँ पे छः चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने छः चैन बना लिया। छः चैन बनाने के बाद क्या करना है, ये जो फर्स्ट वाला चैन है यहाँ पे इस वाले चैन में ऐसे क्रोशिया पास करेंगे और यहाँ पे इस तरीके से बुन लेंगे। तो ये हमने बुन लिया और बुनने के बाद एक चैन लेंगे, एक, दो, दो चैन लिया हमने और दो चैन लेने के बाद ये वाला जो डबल क्रोशिया दिख रहा है इस डबल क्रोशिया के ऊपर इस तरीके से हम बुन लेंगे। तो बुनने के बाद अब इसे हम पलट लेंगे इस तरफ और पलटने और पलटने के बाद ये जो ये वाला जो दिख रहा है ये रिंग, इस रिंग के अंदर हमें छः डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो देखिए एक, दो, ये हम हंस का सर बना रहे हैं तो इस तरीके से हम इसमें ये सर बना लेंगे। देखिए ये चार, पाँच, ये जो हमने जोड़ा उसे नहीं जोड़ेंगे, यहाँ से हम काउंट करेंगे।
तो टोटल ये छः डबल क्रोशिया हमने तैयार कर लिया। ये देखिए, ये जो हमने चैन लिया था इसे नहीं काउंट करना है, यहाँ से काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, छः डबल क्रोशिया हो गया। छः डबल क्रोशिया होने के बाद चार चैन लेंगे और ये हम हंस का चोंच बनाएंगे। तो ये चोंच के लिए ये चार चैन लिया हमने और नीचे से ये एक चैन स्किप करेंगे। ये देखिए, ये एक, ये वाला, और यहाँ पे हम दूसरे वाले चैन के ऊपर इस तरीके से बुन लेंगे और फिर यहाँ एक चैन लेंगे और यहाँ पे ये वाला जो है ये डबल क्रोशिया के ऊपर का फंदा यहाँ पे बुन लेंगे। तो ये हमारा इस तरीके से ये चोंच बन जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, फिर से यहाँ पे हमें इस रिंग के अंदर आ जाना है और इस रिंग के अंदर चार डबल क्रोशिया बना लेना है। देखिए एक, दो और ये तीन और ये चार, तो टोटल चार डबल क्रोशिया बना लेंगे हम। और चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पे हम इस तरीके से एक दो यहाँ से काउंट करेंगे, एक दो तीन, तीसरे चैन के ऊपर हम इस तरीके से बुन लेंगे। इस तरीके से हमें बुन लेना है। और बाकी बचे ये जितने डबल क्रोशिया हैं सारे डबल क्रोशिया के ऊपर हमें सिंगल क्रोशिया बनाते जाना है। तो हम यहाँ तक बना लेंगे सिंगल क्रोशिया। अब क्या करना है, यहाँ पे इसे स्लिप स्टिच लगा लेना है। देखिए ये हमारा पहला वाला हंस कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरा बनाएंगे। तो यहाँ पे हम स्लिप स्टिच लगा लिए हैं सिंगल क्रोशिया, यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया बुन लिए हैं। अब यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीन चैन लेंगे। तीन चैन लेने के बाद यहाँ से एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर हम इस तरीके से देखिए एक दो तीन, तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर हम इस तरीके से स्लिप स्टिच, इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बुन लेंगे। हमें तीन डबल क्रोशिया स्किप करनी है और सिंगल क्रोशिया बुन लेना है। अब यहाँ पे फिर तीन चैन लेंगे। जब हम स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे एक बार तीन चैन लेंगे, फिर दूसरी बार भी तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, और यहाँ पे हमें सिंगल क्रोशिया बुन लेना है। तीन चैन स्किप करना है हमें।
तीन डबल क्रोशिया स्किप करना है और फिर तीन चैन बुन लेना है। ये देखिए, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे हम इस तरीके से सात चैन लेंगे, चार, पाँच, छः, सात। ये सात चैन लिया हमने और सात चैन लेने के बाद यहाँ पे हम यहाँ से काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच और यहाँ पे हम इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बुन लेंगे। पाँच डबल क्रोशिया स्किप करके हम इस तरीके से बुन लेंगे। फिर यहाँ पे हम तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद यहाँ पे हम एक एक, दो, तीन और यहाँ पे हम इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बुन लेंगे। तो हमारा ये यहाँ पे जैसे हमने ये फर्स्ट वाला स्टार्ट किया था तो हमने एक बार तीन चैन लिया था, फिर सात चैन लिया था, फिर तीन चैन लिया अब हम इसके बाद जब भी स्टार्ट करेंगे तो दो बार हमें तीन चैन लेना है, फिर सात चैन लेना है, फिर तीन चैन, तब हम ये हंस बनाना शुरू करेंगे। सेम यही Pattern से हमें बनाना है। तो अब यहाँ पे हम इसे पलट लेते हैं और पलटने के बाद सेम उसी तरीके से ये सात चैन के अंदर हम बारह डबल क्रोशिया बुन लेंगे। तो देखिए ये बारह डबल क्रोशिया इस रिंग के अंदर हमने बना के कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जहाँ ये हमने तीन चैन लिया हुआ है, ये वाला ये वाला चैन, तो इस ये जहाँ पे हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाया है यहीं पे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा इस तरीके से ये डिजाइन हो गया। अब क्या करना है, यहाँ पे हम तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, सॉरी यहाँ पे हम चार चैन लेंगे। जहाँ से ये हम बनाए हैं यहीं पे हम इसे इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरीके से हो जाएगा। अब इसे हम पलट लेंगे और पलटने के बाद यहाँ पे हम इस तरीके से चार चैन लेंगे और चार चैन लेने के बाद ये जो दिख रहा है फंदा, यहाँ पे हम इस तरीके से ये पीको स्टिच कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे ये अगले वाले फंदे पे इस तरीके से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इस तरीके से चार चैन लेके ये जैसे हमने पीको स्टिच किया था वैसे ही हमने कर लेना है। देखिए जैसे हमने ये वाला किया था वैसे ही हमें इधर भी कर लेना है। फिर अगले वाले फंदे में बनाएंगे। इस तरीके से हम नौ बार ये वाला बनाएंगे। नौ डबल क्रोशिया के ऊपर हमें ये तैयार कर लेना है। यहाँ से हम काउंट करेंगे, ये वाला छोड़ेंगे, ये वाला, और यहाँ से हम काउंट करेंगे। यहाँ से एक दो तीन, तो देखिए यहाँ पे ये हमने नौ बार बना लिया। हमने जो ये पहले से चैन लिया था इसको हम छोड़ेंगे और यहाँ से काउंट करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ बार बनाने के बाद एक चैन लेंगे और एक चैन लेने के बाद यहाँ पे एक चैन लिया हमने और एक चैन लेने के बाद यहाँ पे हम चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक एक चैन लेते जाएँगे और बाकी बचे हुए फंदों में हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ जितने हमारे पास फंदे हैं, सारे फंदे में हम एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। हमें पिको स्टिच अब नहीं करनी है। देखिए तो ये हमने चार डबल क्रोशिया बना लिया। एक, दो, तीन, चार। चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद क्या करना है हमें, यहाँ पे, यहाँ से काउंट करना है। एक, दो, तीन। तीन डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और चौथे वाले के ऊपर इस तरीके से एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा इस तरीके से डिजाइन आ जाएगा। अब हमें क्या करना है यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद यहाँ पे ये देखिए एक, दो, तीन, चार, इस तरीके से हम ऐसे बना लेंगे। तो ये हमारा यहाँ पे हमने तीन तीन डबल क्रोशिया स्किप करके इस तरीके से बना लिया। अब क्या करना है हमें, इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद जैसे हमने ये हंस का ये वाला बनाया था, ये वाला सिरा, ऐसे ही हमें सेम बना लेना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ से बनाना शुरू करेंगे। यहाँ आठ डबल क्रोशिया बना लेंगे हम। एक डबल क्रोशिया के ऊपर बनाना है और एक दो हमें फंदों के बीच में बनाना है। अब हम इसके ऊपर एक बना लेंगे और दो हमें इन फंदों को बीच में बना लेना है। देखिए हो गया। अब यहाँ पे हमें छः चैन लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः। और जैसे हमने ये ये हंस का सर बनाया था वैसे ही हमें ये बना लेना है। और फिर यहाँ से हम इधर आ जाएंगे और आने के बाद फिर हम दूसरा हंस बनाना शुरू कर देंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें ये सारे हंस बना लेने हैं थालपोश के ऊपर। इस तरीके से ये बहुत ही प्यारे लगेंगे। सेम इसी तरीके से बनाना है हमें। ये देखिए ये बहुत ही प्यारे लगेंगे फ्रेंड्स। इस तरीके से ये हमारा हंस बनते जाएगा।
फिर जैसे हमने ये वाला शुरू किया वैसे ही हम इसके आगे जब ये बना के ख़त्म करेंगे, ये जब हम सर बना लेंगे इसका तो ये ख़त्म करेंगे तो फिर इसी तरीके से हम ये आगे का फिर शुरू करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से ये हंस बनाते हुए ये हम Thalposh कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं बना के दिखाती हूँ आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, ये Thalposh हमने बना के कंप्लीट कर लिया। ये हंस वाला डिज़ाइन हमने पूरा Thalposh के चारों तरफ ये बना लिया है। ये देखिए इस तरीके से ये बहुत ही प्यारे दिख रहे हैं और बहुत ही सुंदर लग रहा है और बनाना बहुत ही आसान है। और देखिए दिखने में कितना सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स। आप इस तरीके से छोटा बड़ा किसी भी साइज का Thalposh इस तरीके से बना सकते हो फ्रेंड्स और ये बहुत ही इजीली बन जाएगा। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये Thalposh की डिज़ाइन पसंद आई होगी। आपको ये Thalposh की डिज़ाइन कैसी लगी फ्रेंड्स हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।